जो चार्ट मैं शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में वो कभी फेल नहीं हुआ, तो ध्यान से देखना और पूरा देखना। एक क्रिकेटर का जब फॉर्म ख़राब होता है तो उसको बोला जाता है go back to basics, basics पे जाओ, डोंट कॉम्प्लिकेट, ओवर एफर्ट या ओवर एनालाइज मत करो। सेम एक Trader के साथ है, जब मार्केट इरेशनल हो या पेशेंस टेस्ट करे तो go back to basics, simple. तो बेसिक्स क्या है वो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। Stock Market के लिए, इक्विटी मार्केट के लिए जो तीन चीज़ें मैक्रो पॉइंट ऑफ व्यू से, जो तीन चीज़ें वार्निंग साइंस हैं या रिस्क ऑफ सिग्नल्स देती हैं, वो है एक तो गोल्ड का बढ़ना, दूसरा डॉलर इंडेक्स का बढ़ना और तीसरा ऑयल का बढ़ना। स्पेशली इमर्जिंग मार्केट्स के लिए डॉलर इंडेक्स और ऑयल तो बहुत ही सेंसिटिव है, ठीक है। तो ये ऑयल का चार्ट है, ये बड़े दिनों बाद इसने इस बैंड को टच किया है ना, ये कुछ दिनों से लगातार बढ़ रहा है। ये इंडियन मार्केट के लिए तो बिल्कुल अच्छा नहीं है, इसीलिए आप देखो अपना गिफ्ट Nifty टेल ऊपर है ना, DOW JONES ऑलमोस्ट 300 पॉइंट डाउन है, ठीक है। तो कुछ दिनों से ये बढ़ रहा है। गोल्ड पे मैंने वीडियो बनाया ही था कल, गोल्ड लगातार बढ़ रहा है। और रही बात डॉलर इंडेक्स की, तो ये भी बढ़ रहा है, है ना, स्पेशली पिछले एक दो हफ्तों से तेज़ बढ़ रहा है। तो जो चार्ट मैं आपको दिखाने वाला हूँ, इन तीनों में एक चीज़ कॉमन है कि ये 11 मार्च, मार्च के महीने में तीनों बहुत तेज़ बढ़े हैं, मार्च से ही, है ना, मार्च से बहुत तेज़ बढ़े हैं तीनों। तो ये तीनों जब एक साथ बढ़ रहे हैं तो भाई धमाल होता है। तीनों को एक साथ समझने के लिए हमको इनका एक कंबाइंड चार्ट बनाना होगा। मैं तीनों को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। ऑयल, गोल्ड और डॉलर इंडेक्स, ये तीनों एंटी हैं Stock Market के, ठीक है। We are going back to basics. तो ये तीनों का चार्ट है, ये तीनों का कंबाइंड चार्ट है और तीनों एक साथ ऊपर जा रहे हैं और इक्विटी मार्केट भी ऊपर जा रहे हैं। हमको इसमें देखना ये है कि जब ये तीनों एक साथ ऊपर जाते हैं ना, तो आरएसआई पे बड़ी ज़बरदस्त रीडिंग्स आती हैं, है ना, क्योंकि स्पीड एक्सेलरेट कर जाती है तीनों के बढ़ने की। तो आरएसआई की रीडिंग 81.9 है अभी, ऑलमोस्ट 82, जो कि बड़ा रेयर है, हिस्टोरिक, है ना। लास्ट टाइम इतनी रीडिंग सितंबर 23 में थी। मैं बहुत लंबा नहीं करूँगा वीडियो, मैं Nifty को ऐड कर लेता हूँ इसमें सो that आप देख सको कि जब भी इतनी हाई रीडिंग्स आती हैं तो मोस्ट लाइकली सिनेरियो क्या होता है इक्विटी मार्केट्स के लिए, Nifty के लिए। सितंबर 2023 में ये रीडिंग आई थी हाई, एग्जैक्ट टॉप पकड़ा था, है ना, मार्केट ने एग्जैक्ट टॉप पकड़ा था और करीब हज़ार पॉइंट का फॉल दे दिया था, ठीक है। इसके पहले इतनी रीडिंग ये कितनी थी, 82 के आसपास थी जितनी भी, है ना, ये कम थी और Nifty ऑलरेडी करेक्शन दे चुका था ना, ये रीडिंग कम थी अप्रैल 2023, फिर भी एक डिप इसने छोटा सा लिया था, इसको इग्नोर करते हैं। यहाँ देखो आपको यहाँ बड़ी बड़ी रीडिंग्स मिलेंगी, है ना। अक्टूबर 21, है ना, मेजर हाइस, ये ओवरबॉट में आया 77 कुछ था, बड़ा ज़बरदस्त करेक्शन, ठीक है। उसके बाद कहाँ ओवरबॉट में आया, यहाँ जनवरी 22, भयानक करेक्शन, है ना, ये पूरे टाइम ऊपर ही रहा। इधर तो रशिया यूक्रेन वॉर था तो क्रूड ऑयल बढ़ रहा था, है ना, यूएस ऑयल बढ़ रहा था, तो वो तो ये चार्ट ऊपर ही ना, और पूरे फेज में जब तक ये ओवरबॉट रहा तब तक Nifty करेक्शन देता रहा, है ना, जब तक ये ओवरबॉट रहा, ठीक है। और ओवरबॉट की रीडिंग पीछे देख लेते हैं थोड़ा सा, कोविड के पहले का भी, है ना, ये सब तो ठीक है, गोल्ड वोल्ड सब बढ़ रहे थे ये मनी प्रिंटिंग के टाइम पे, कोविड के पहले चलते हैं, है ना। ये एक एक्सेप्शनल पीरियड है 2021, इसमें तो सारे एसेट क्लासेस बढ़े थे, ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट पे लोन बढ़ रहे थे। जनवरी 2020, है ना, दिसंबर जनवरी में ये ओवरबॉट आया था और रीडिंग कितनी थी, 78, 79। और पीछे चल लेते हैं, इस चार्ट फेल ही नहीं हुआ कभी। अप्रैल 19, है ना, डिप आया, ठीक है, अप्रैल 19। और बड़ी ओवर बॉट रीडिंग्स देख रहा हूँ, ये कौन सा है, अक्टूबर 18, सितंबर अक्टूबर 18, है ना, यहाँ पे भी बड़ा करेक्शन आया था। ये देखो परफेक्ट टॉप जनवरी 18, परफेक्ट टॉप ऑलमोस्ट, थोड़ा सा और ऊपर गया था फिर बड़ी तेज गिरा था। इसको आप देखते जाओ, ये रेयरली ही कभी इसने गलत, एटलीस्ट एक डिप तो दिया ही दिया है, है ना। Mostly most of the time तो इसने बड़े रिटर्न्स दिए हैं शॉर्ट, इधर नेट शॉर्ट साइड पे, है ना, बट एक डिप तो दिए दिया है 2007 के पहले। और देख लेते हैं, है ना, ये देखो यहाँ पे भी 2013 में भी, 2013 के बाद ये 2012 परफेक्ट, 2010 परफेक्ट, है ना। और पीछे चलते हैं, ये छोटे मोटे डिप आए वो भी यहीं से आए, है ना। छोटे डिप लग रहे हैं, एक्चुअली बड़े हैं ये, है ना। ये वाले टॉप्स देखो, Nifty से इसका कोई लेना देना नहीं, लेकिन तीनों एसेट क्लास अगर एक्सट्रीमली ओवरबॉट है, समझो Nifty का हो गया, ठीक है। 2007, हाँ यहाँ आ गए अपन। ये जो डिप आया है ना 2007 में, वो उसमें ओवरबॉट था, है ना। यहाँ ज़रूर ये ओवरबॉट था, लेकिन Nifty डेली ऊपर जाता रहा है ना। ये एक बहुत एक्सेप्शनल पीरियड था, ठीक है। ओवरबॉट रहा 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 रहा, नीचे आ गया, फिर से रैली की, फिर यहाँ ओवरबॉट में आया और यहाँ कहीं टॉप लगा, है ना। तो यही एक एक्सेप्शनल पीरियड है, इसमें भी थोड़े बहुत डिप्स तो आते ही रहे, बट मेजॉरिटी रैली रही, ठीक है। इस समय गोल्ड भयानक भागता था, बाकी यूएस ऑयल और शायद डॉलर इंडेक्स सपोर्टिव नहीं थे, डॉलर इंडेक्स वीक था, ठीक है। यहाँ देख लो 2006 डॉट कॉम बबल भी देख ही लेते हैं, इतना आगे आए हैं तो, ठीक है। इवन ये यहाँ पर भी देखो डॉट कॉम बबल, अपने को चाहिए बड़ा। यहाँ देखो ये ओवरबॉट में आया एक मेजर डाउन टर्न 2002, ये ओवरबॉट में आया 2001 मेजर फॉल, ठीक है। ये ओवरबॉट में आया सितंबर 2000 से हैवी फॉल। और देखो ये जो टॉप था डॉट कॉम बबल का वो भी ऊपर ही, तो सीधा बड़ा क्रैश। तो यार ये सब देखते हुए और पीछे नहीं जा रहा मैं यार, वीडियो छोटा ही रखना था, मैच भी निकल रहा है, थोड़ी देर में लाइव आऊँगा मैं, उसमें डिटेल में बात करेंगे। बट अब आप मोटा मोटा ये पिक्चर देख लो, तो अभी हम कहाँ पर हैं, यहाँ पर हैं। तो go back to basics, time ले रहा है मार्केट यार, हो सकता है एक दो महीने और ले ले <laughs> लेकिन आप ये सोचो कि प्रोबेबिलिटी जो हमेशा से रही है कि एक बड़ा डाउन स्विंग वो चल गई तो कितने रिटर्न्स बनेंगे, है ना। तो प्रोबेबिलिटीज़ का गेम है, ठीक है। अभी दिक्कत ये है यार कि इंडिया विक्स जिस तरह से रोज़ गिर रहा है, मतलब क्या मजाक है यार ये, सीरियसली यार। कॉल्स तो मैं भी रख के बैठा हूँ, लेकिन ना कॉल चल रहा है ना पुट चल रहा है। <laughs> इंडिया विक्स रोज़ गिर रहा है। एनीवे ये सब टेम्प्रेरी है, निकल जाएगा ये फेस, इलेक्शंस जैसे जैसे क्लोज आएंगे। तो ये देखो अभी हम यहाँ पर हैं, तो भैया go back to basics. Basics macros की यही बोलते हैं कि बड़ा पैसा नीचे है, है ना। मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि जब तक पैसा बन चुका होगा तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। तो मेरा काम है मैं पहले बोलता हूँ, है ना। हर किसी के बस की बात नहीं होती पहले बोल देना। <laughs> क्योंकि मार्केट इरेशनल है, बहुत इंतज़ार करा सकता है। वीकली पर भी देखो ये यहाँ पर आ गया है, ज़रूरत नहीं है वीकली पर देखने की, बट हाँ इसी तरह की रीडिंग्स कोविड के पहले भी थी, है ना, बड़े बड़े डिप्स के पहले। ठीक है यार, आप खुद भी लगा सकते हो चार्ट। वीडियो क्लोज करता हूँ, आता हूँ लाइव थोड़ी देर में।